Hello everyone, welcome back to Remarkable Studies. आज हम अपने चैनल पे एक ये नया टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं। टॉपिक स्क्रीन पे विजिबल है, meaning of patriarchy, nature and its characteristics. ये जो टॉपिक है ये आपको Gender School Society के यूनिट वन में ही मिल जाएगा और उसमें काफ़ी सारे टर्म्स उन्होंने कवर किए हैं। धीरे धीरे हम उस, उन सारे टर्म्स के नेचर्स एंड करेक्टरिस्टिक्स को अपने लेक्चर्स के थ्रू डिस्कस करेंगे। I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही रहेगी बिल्कुल। तो प्लीज़ इसी तरीके की और वीडियोस के लिए आप चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक भी कर दीजिए एंड अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कर दीजिए ताकि उनको भी ये सारा कंटेंट जो है वो मिल जाए। ठीक है जी, क्वेश्चन पेपर में डायरेक्ट आएगा करेक्टरिस्टिक्स, नेचर। कोई भी क्वेश्चन आए you have to attempt this full video in your question. बना बनाया क्वेश्चन मैं आपको देने जा रही हूँ। मोर ओवर जो क्वेश्चन है वो आपने सेवन मार्क्स में अटैम्प्ट करना है, तो फोर फाइव पेजेस तक लेके जाने की ज़रूरत नहीं है। ढाई तीन साढ़े तीन पेजेस में you can wind up your questions, क्योंकि डेढ़ घंटे में साढ़े तीन पेज का अगर आप एक क्वेश्चन लिखोगे या तीन पेजेस का लिख दोगे तो आपका टाइम आराम से जो है वहाँ पे कवर हो जाएगा। चलिए करते हैं स्टार्ट। ठीक है जी, जैसे कि मैं आपको हर बार ये चीज़ बताती हूँ, आप कोई भी क्वेश्चन अटेम्प्ट करने जा रहे हैं, it is important on your part to write down the meaning first. तो यहाँ पे मैंने Patriarchy टर्म का मीनिंग लिखा है। बेसिकली अगर हम बात करें, दो तरीके की सोसाइटीज़ हैं, Patriarchy and matriarchy. Patriarchy society वो सोसाइटी है जिसमें मेल जो है वो डोमिनेट करते हैं, मतलब कि मेल्स को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती है। उससे उल्ट होती है मेट्रियार्की सोसाइटी जहाँ पे विमेन को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती है। तो आज हम पढ़ेंगे कि Patriarchy सोसाइटी में क्या-क्या चीज़ों को इंक्लूड किया गया है और ये सोसाइटी बनी कैसे है। मीनिंग से स्टार्ट करते हैं। It is a form of society in which men, मैंने अभी आपको बताया Patriarchy स्टैंड्स फॉर मेन, बस आपने इतना याद रखना है कि इसमें मेन ग्रुप जो है वो डोमिनेट करेगा बाकी सारे ग्रुप्स ऑफ सोसाइटी में। जनरली दो ही ग्रुप्स हैं, मेल होंगे या फीमेल्स होंगी। तो Patriarchy में किसको ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी गई है? मेल्स को, और वो जो फीमेल्स हैं उनको डोमिनेट करेंगे। सिम-, सिंपल वर्ड्स में अगर हम मैं बोलूँ that authority is vested in the hands of males. जितनी भी अथॉरिटी है, जितनी भी पावर है, जितनी भी डिसीजन मेकिंग है, वो सारी किसके हाथों में है? मेल्स के हाथों में। तो यहाँ पे अथॉरिटी के साथ आप कुछ और वर्ड्स ऐड कर सकते हैं, power, dominance. You can write down these words here. इसके साथ ये तीनों चीज़ें किसके हाथ में होंगी? मेल्स के हाथों में होंगी।
आगे चलते हैं करेक्टरिस्टिक्स। अब मैंने ना क्वेश्चन को दो पार्ट्स में डिवाइड किया है। पहले मैंने फोर करेक्टरिस्टिक्स लिखे हैं, ठीक है, इनको मैंने एक्सप्लेन नहीं किया, जस्ट हाईलाइट्स हैं जो आप अपने क्वेश्चन में प्रोवाइड कर दोगे। उसके बाद मैंने नेचर मेंशन किया है, ठीक है, नेचर के जो पॉइंट्स हैं वो मैंने यहाँ पे हाईलाइट कर दिए हैं और इनको मैंने आगे डिटेल में एक्सप्लेन किया है। अब टिप समझिए जो आपने पेपर में अटेम्प्ट करनी है। क्वेश्चन आपको आ गया what are the characteristics of patriarchy, तो आपने पता क्या करना है, यहाँ पे इसकी हेडिंग चेंज करके कर देनी है आपने नेचर, ये पॉइंट्स आपने इधर लिख देने हैं और आगे जाके जो नेचर है यहाँ पे हमने कर देना है करेक्टरिस्टिक्स, ठीक है, और ये सारे पॉइंट्स जो हैं वो आपने आगे एक्सप्लेन कर देने हैं, ठीक है जी। ये टिप थी। दूसरा, अगर आपको क्वेश्चन आया ही ये कि नेचर लिखो, फिर ऐसे ही आप अटेम्प्ट कर देना, ये करेक्टरिस्टिक्स है, पहले ये एक्सप्लेन कर देना, फिर नेचर लिखी हुई है मैंने, पॉइंट्स एक्सप्लेन किए हुए हैं, उसके बाद ये पॉइंट्स कर देना। तो जो भी क्वेश्चन आ जाएगा आपने स्विच कर लेना है। अगर करेक्टरिस्टिक्स पे क्वेश्चन आ गया तो यहाँ पे हेडिंग चेंज करके आप सारा का सारा क्वेश्चन जो है अटेम्प्ट कर दोगे। दो दो चीज़ें याद करने की ज़रूरत नहीं है। मॉडर्न वर्ल्ड में रह रहे हैं तो हम स्मार्ट वर्क की तरफ जो है वो ज़्यादा जाएंगे। चलिए बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं अपने आगे वीडियो को। Characteristics ऑफ Patriarchy, सबसे पहला पॉइंट मैं अभी आपको बता चुकी हूँ, मेन डोमिनेटेड सोसाइटी। मतलब जो सोसाइटी है उसमें किसकी चलेगी, पुरुषों की चलेगी, मेल्स की चलेगी। हाँ, अब Patriarchy और मेट्रियार्की वाला सिस्टम नहीं है हमारी कंट्री में, कुछ एरियाज में होगा बट लार्जली नहीं है, क्योंकि इक्वालिटी है। आगे होता था कि जैसे हम बात करें पुराने ज़माने में लड़कियों को घर में रखा जाता था, मेल्स बाहर जाते थे, काम करते थे, घर के लिए जो है वो पैसा लेके आते थे। और जब वो काम पे जा रहे हैं तो घर की महिलाएं घर पे रहती हैं, घर के काम करेंगी, बच्चों को संभालने का काम वो करती थी। लेकिन आज समय बदल गया है, अगर मेन बाहर काम करने के लिए जा रहे हैं तो विमेन को भी अथॉरिटी है कि वो बाहर जाके काम करें। अब तो ये भी चीज़ है कि मेल एंड फीमेल दोनों काम कर रहे हैं, बट वो चाहते हैं कि वो अपने बच्चे की देखभाल भी करें, तो वो ड्यूटीज़ बांट लेते हैं। जॉब हम दोनों करते हैं, सुबह अगर आप काम पे जा रही हो तो मैं घर पे रह के बच्चों की देखभाल करूंगा, जब आप घर पे आ जाओगे उस टाइम पे मैं काम पे चला जाऊंगा, आप बच्चों की देखभाल कर लेना। इस तरीके का फिनोमेना भी हमारी कंट्री में चल रहा है। तो अब Patriarchy एग्जिस्ट ज़्यादा लेवल पे नहीं करती। हाँ, कुछ एक ऐसे एरियाज जहाँ पे अभी एजुकेशन इतनी ज़्यादा डेवलप नहीं है, वहाँ पे ये चीज़ पाई जा सकती है, लेकिन हमारे सिलेबस में टॉपिक लिखा हुआ है तो हमें ये टॉपिक ज़रूर कवर करना पड़ेगा, तो हम कवर कर रहे हैं, यहाँ पे आपको समझाने की पूरी पूरी कोशिश कर रहे हैं।
दूसरा पॉइंट यहाँ पे लिखा गया है, important decisions are taken by the males only. मतलब फैमिली में जितने भी डिसीजंस हैं वो सारे के सारे मेल्स द्वारा ही लिए जाएंगे। कल्चरल नॉर्म्स, कस्टम्स, ऐसे रीति रिवाज फॉलो किए जाते हैं जिसमें मेल्स को इम्पोर्टेंस दी जाती है और विमेन को किसी भी तरीके का कोई भी बेनिफिट दिया नहीं जाता। Then unequal distribution of power between males and females. Power की जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो अनइक्वल है। जैसे कंपनी में काम कर रहे हैं कोई लोग, ठीक है, मेल्स के पास ज़्यादा अथॉरिटीज़ हैं, फीमेल्स के पास ज़्यादा अथॉरिटीज़ नहीं है। सीईओ काबिलियत दोनों की बराबर है, लेकिन सीईओ कंपनी का किसको बना दिया, हेड किसको बना दिया, मेल को, और उसके नीचे कौन काम कर रहा है, फीमेल्स। तो यहाँ पे पावर ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन इक्वल नहीं है, दोनों काबिल हैं तो दोनों को इक्वल रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जानी चाहिए। बट Patriarchy सोसाइटी जो है वो इस चीज़ को प्रमोट नहीं करती है। वो सिर्फ एक ही चीज़ कह रही है कि men are superior to women. हाँ, अब ये चीज़ हमारी कंट्री में नहीं है या किसी भी कंट्री में नहीं है, धीरे धीरे हमारी सोसाइटी में से ये चीज़ें ख़त्म हो रही हैं, काफ़ी हद तक हो चुकी हैं, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं आपको ये सोसाइटी मिल सकती है। नेक्स्ट डेफिनेशन पे मूव करते हैं। ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी ने कहा, अब इस क्वेश्चन में ना एक प्रॉब्लम है, बार बार एक ही बात को हम बार बार रिपीट करते जाएंगे कि मेल सुपीरियर है, विमेन सुपीरियर नहीं है। बार बार ये कहानी हर पॉइंट में, हर डेफिनेशन में, हर Nature के हर पॉइंट में बार बार आती रहेगी, बट क्वेश्चन का पार्ट है तो हमें ये चीज़ बार बार लिखनी होगी। ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी ने क्या बोला, a system of society in which Patriarchy एक ऐसा सिस्टम ऑफ सोसाइटी है जिसमें मेन के पास क्या है, पावर, एंड विमेन को उस पावर से क्या कर दिया गया है, बाहर एक्सक्लूड कर दिया गया है। घर में डिसीजन लेना है, टीवी लेना है या वॉशिंग मशीन लेनी है, कौन डिसाइड करेगा, male members of the family. अब दोनों में से ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, अगर वॉशिंग मशीन ले, ले दी जाएगी तो क्या होगा, विमेन का काम जो है वो ईजी हो जाएगा। टीवी नहीं है, टीवी के बिना भी रहा जा सकता है, लेकिन ये डिसीजन कौन लेगा, male members of the family. वो टीवी खरीदना चाहते हैं या वो वॉशिंग मशीन को इंपॉर्टेंस देंगे, और इसमें विमेन को बोलने नहीं दिया जाएगा कि आपकी इच्छा क्या है। विकीपीडिया ने भी हमें एक डेफिनेशन दी, Patriarchy एक सोशल सिस्टम है जिसमें मेल को क्या दी गई है, इंपॉर्टेंट पोजीशन कुछ एक रूल्स में, और रोल क्या है, घर में डिसीजन लेना है, बच्चों ने कौन सा कॉलेज ज्वाइन करना है, फैमिली में कौन सी नई चीज़ आएगी वगैरह वगैरह। ये जितने भी डिसीजंस हैं ये किसके द्वारा लिए जाते हैं, male members of the family. एक सजेशन आपके लिए, आप पता क्या करना, मीनिंग के बाद पहले डेफिनेशन देना, फिर characteristics के ये पॉइंट्स देना, फिर आ जाना अपने Nature पे। ठीक है जी, Nature है यहाँ पे दस से बारह पॉइंट्स होंगे, मैंने पहले हाईलाइट कर दिए हैं, हेडिंग्स दे दी हैं, आप भी ऐसे करने की कोशिश करना अपने पेपर में। डायग्राम ज़रूर बना देना, क्योंकि डायग्राम बनाने से थोड़ी सी स्पेस कवर हो जाएगी। स्पेस कवर हो गई तो क्वेश्चन जो है वो उसकी लेंथ आराम से साढ़े तीन पेज तक पहुँच जाएगी। चलिए अब स्टार्ट करते हैं इन पॉइंट्स को one by one. Created by men. Patriarchy society है, ये किसने क्रिएट की होगी? मेन डोमिनेटेड सोसाइटी है, तो डेफिनेटली इसको बनाने में किसका रोल होगा? मेन का। इस सोसाइटी में उन्होंने ये चीज़ साफ साफ बोल दी कि हम फीमेल से क्या हैं, सुपीरियर हैं, और ये चीज़ हमने अपने पुरानी सेंचुरीज़ में या पुराने लोगों से सुनी होगी। काफ़ी सारी मूवीज़ भी हम टीवी पे देखते हैं जो इस चीज़ को क्या करते हैं, हाईलाइट करते हैं, जिसमें ये चीज़ दिखाई जाती है कि सारे इंपॉर्टेंट काम मेल्स कर रहे हैं, वाइल विमेन का काम सिर्फ क्या है, घर पे रहना, घर का काम करना, बच्चों को संभालना। अगर उन्होंने बाज़ार भी जाना है तो उनको मेल्स की परमिशन लेनी पड़ती है कि हम जाएं या ना जाएं। सो ये एक ऐसा सोसाइटी है, एक ऐसा सेटअप है जो मेल्स ने क्रिएट किया है। प्रमोशन बाय वुमेन, अब मेल्स ने क्रिएट किया, वुमेन ने भी इसको बढ़ावा पूरे तरीके से दिया। कैसे? अब उनको बोला गया कि आप घर पे रहोगी, तो उन्होंने बात मान ली कि ठीक है जी, आप जाइए काम करिए, घर के लिए पैसे लेके आइए और हम क्या करेंगे, घर में बैठ के काम करेंगे। बट आज की जो वुमेन है वो पढ़ी लिखी है, वो कह रही है कि आप काम पे जा रहे हो, I will also go for work, ताकि हम दोनों फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट हों और अपनी फैमिली को अच्छा लाइफस्टाइल प्रोवाइड करके दे सकें। तो आज की वुमेन इस सोसाइटी को पूरे तरीके से तोड़ने की कोशिश कर रही है। हाँ, जो पहले थी सोसाइटी हमारी, उसमें वुमेन को इतनी ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ नहीं थी और वहाँ पे वुमेन ने भी पूरा पूरा सहयोग किया इस प्रथा को आगे बढ़ाने में। नेक्स्ट, सोशल सिस्टम। सिंपल भाषा में कहें, Patriarchy जो है वो अपने आप तैयार नहीं हुई, ये हमने अभी डिस्कस कर लिया। ये किसने तैयार की है? सोसाइटी ने। सोसाइटी में ये चीज़ बोली गई कि मेन आर सुपीरियर, तो हर एक पर्सन ने उसको क्या किया, माना, फॉलो किया। किसी ने इस चीज़ को रोकने की कोशिश नहीं की। हाँ, धीरे धीरे हाँ एजुकेशन मिली, विमेन एजुकेट हुए, हमारे कनेक्शन फॉरेन कंट्रीज से इस्टेब्लिश हुए। हमने ये देखा कि किस तरीके से फॉरेन कंट्रीज़ में विमेन को इम्पोर्टेंस दी जा रही है, वो काम पे जाती हैं, घर आके घर का काम भी कर रही हैं, प्लस मेन भी घर के काम में उनकी सहायता कर रहे हैं। तो धीरे धीरे अवेयरनेस आई हम सब में और हमने इस सिस्टम को चेंज करने की पूरे तरीके से कोशिश की। Next, fix gender roles. Patriarchy society ने जेंडर के रोल फिक्स कर दिए कि जो स्ट्रॉन्ग टास्क हैं, जिसमें एकदम कैपेसिटी चाहिए किसी काम को करने के लिए, मसल वर्क चाहिए, वो काम सिर्फ कौन करेंगे? मेल्स। और वो छोटे मोटे हल्के फुल्के से काम जिसमें ज़्यादा मसल वर्क की ज़रूरत नहीं है, ताकत ज़्यादा नहीं चाहिए, वो सारे काम किसके लिए रखे गए? विमेन के लिए। तो जेंडर बेस पे Patriarchy सोसाइटी ने रोल फिक्स किए कि हम बाहर जाएंगे, काम करेंगे, आप घर पे बैठ के घर के कामों को करिए क्योंकि वो ही आप अच्छे ढंग से कर सकते हो। हम बाहर जाएंगे, दिन रात मेहनत करेंगे, जो इतनी कड़ी धूप में अगर कोई बाहर का काम है वो करेंगे, आपसे ये चीज़ नहीं होगी, तो बेटर क्या है आप घर पे रहिए। तो Patriarchy सोसाइटी ने कहीं ना कहीं जेंडर रोल्स को फिक्स किया। बिगिन फ्रॉम होम, फैमिली एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करती है Patriarchy सोसाइटी में। यहाँ पे फादर है तो फादर की ड्यूटी क्या बनती है, अगर वो अपने बेटा और बेटी में डिस्क्रिमिनेशन किसी चीज़ को लेके कर रहे हैं, बेटा जो है वो सात बजे के बाद घर से बाहर जा सकता है लेकिन बेटी सात बजे के बाद घर से बाहर नहीं जा सकती। What is this? This is a kind of discrimination जो फैमिली में किया जा रहा है। तो ये Patriarchy सोसाइटी जिसमें हम मेन को सुपीरियर बना रहे हैं वुमेन के कंपैरिजन में, वो कहाँ से शुरू हुआ? हमारे घर से तो शुरू हुआ। अगर हम अपने घर में पूरी छूट देंगे, अपने बच्चों को इक्वालिटी रखेंगे किसी भी काम को करने के लिए, तो डेफिनेटली ये चीज़ सोसाइटी में प्रमोट नहीं होगी। इसलिए फैमिली में सबसे पहले चेंजेस लेके आने की ज़रूरत है, जहाँ पे अगर डिसीजंस लिए जा रहे हैं तो it is important कि घर में जो फीमेल मेंबर्स हैं उनको भी इंक्लूड किया जाए इस डिसीजन मेकिंग प्रोसेस में। हो सकता है कि वो हमें अच्छा सुझाव दें और डिसीजन जो है वो बेटर वे से लिया जा सके। सो Patriarchy को फैमिलीज़ ने भी काफ़ी हद तक प्रमोट किया, but with the passage of time ये चीज़ ख़त्म हो रही है। Controlling mechanism, patriarchy males dominating society है। उन्होंने बोला कि ये जो सोसाइटी है वो हमें एक कंट्रोल दे रही है कि हम विमेन को क्या कर सकें, कंट्रोल कर सकें, और वो हमारी सारी बातों को यहाँ पे क्या कर रही हैं, मान रही हैं। तो जो ड्यूटी डेलीगेट की गई, बताई गई मेल्स द्वारा फीमेल्स को, फीमेल्स ने उस बात को माना, उनकी हाँ में हाँ मिलाई, तभी ये सोसाइटी काफ़ी टाइम तक चलती रही। इवन इन गवर्नमेंट सेक्टर आपने देखा होगा मोस्टली पोजीशंस किसने ऑक्यूपाई की हुई थी, males, but with the passage of time females आगे आ रही हैं, डिफरेंट गवर्नमेंटल पोस्ट पे वो काम कर रही हैं, और आजकल बड़ी बड़ी कंपनीज को भी रन करने के लिए कौन इन्वॉल्व है, फीमेल्स ही इन्वॉल्व है। हाँ, चीज़ें चेंज हो रही हैं, बट पहले ये चीज़ें बहुत ज़्यादा कम थी। रिजिडिटी, रिजिडिटी मतलब कि इस रिजिडिटी का, रिजिड का मतलब होता है, रिजिडिटी जो वर्ड है वो रिजिड वर्ड से निकला है। रिजिड मतलब कि पक्की चीज़ जिसको चेंज नहीं किया जा सकता। जेंडर रोल Patriarchy सोसाइटी में फिक्स कर दिए गए। अब अगर कोई इस चीज़ को ब्रेक करता था या रूल्स को फॉलो नहीं करता था तो उसको अच्छा नहीं समझा जाता था। ये बोला जाता था कि इस फैमिली के तौर तरीके बाकी सोसाइटी से क्या हैं, अलग हैं। जैसे हम हिंदी मूवीज़ में देखते हैं कि सारी जो फैमिलीज़ है उसमें मेल काम करने के लिए जा रहे हैं, एक कोई फैमिली है जिसमें फीमेल्स भी काम करने के लिए जा रही हैं, तो उस केस में उन, उस पर्टिकुलर फैमिली को उस सोसाइटी में कोई बुलाएगा नहीं। तो इस तरीके के कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस होते थे कि अगर कोई Patriarchy को फॉलो नहीं कर रहा तो डेफिनेटली उसके साथ कोई बात नहीं की जाएगी, या हम जो है ऐसे लोगों के साथ कोई आगे रिलेशनशिप जो है वो डेवलप नहीं करेंगे। तो इस तरीके का जो आ, काम करने का क्राइटेरिया था वो सोसाइटी में फॉलो किया जाता था, theoretical as well as practical. जो Patriarchy सोसाइटी है वो किताबों में हमने पढ़ी, नॉलेज मिली कि ड्यूटीज़, रूल्स ये सब कुछ लेट डाउन किए गए, और एट the same time ये काफ़ी हद तक हमारी सोसाइटी में फॉलो भी किया गया। तो इसके एविडेंस हैं कि ये थी, एक्टिविटीज़ थी, और साथ ही हमने कई बारी प्रैक्टिकल अप्रोच भी देखी है। अब कुछ लोगों के घर में ग्रैंड पेरेंट्स होंगे तो वो अभी भी इस चीज़ को फॉलो कर रहे होंगे दैट कि जो लड़कियां हैं वो घर पे रहेंगी, लड़के जो हैं वो बाहर जाके काम करेंगे। वो क्या है, उन्होंने इस चीज़ को अपनी लाइफ में हैंडल किया हुआ है, तो वो चीज़ अभी तक उनके माइंड में है कि Patriarchy जो है वो कैसी फॉर्म ऑफ सोसाइटी है जिसमें मेल्स जो है उनको इम्पोर्टेंट पोजीशन दी गई है। जनरलाइजेशन, जनरलाइजेशन मतलब कि कुछ रूल्स, कुछ रेगुलेशंस जो बनाए गए, जो पीढ़ी दर पीढ़ी आगे क्या किए गए, फॉलो किए गए, जिसमें एक रूल कॉमन था, men are superior to women, और वुमेन अपनी प्रोटेक्शन खुद नहीं कर सकती, इसलिए जो है मेन का कंट्रोल होना ज़रूरी है ताकि वो वुमेन को किसी भी प्रॉब्लम से बचा सकें। चाइल्ड रियरिंग, Patriarchy सोसाइटी हमने बोला कि फैमिली इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही है, तो फैमिली में जब बच्चों को पाला जाता है, रियर, रियरिंग का मतलब होता है बच्चों को पालना, बच्चों को पाला जाता है तो उनको शुरू से बॉय एंड गर्ल के बीच में डिस्क्रिमिनेशन किया जाता है, जिससे वो चीज़ उनके माइंड में बैठ जाती है और आने वाली जनरेशन्स को वो सेम चीज़ जो है वो कैरी फॉरवर्ड करते हैं कि men will do this work and girls will do this work. So child rearing, बच्चों को पालना, जिस हिसाब से उनको पाला जाता है, ये भी चीज़ एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करती है। साइलेंट टीचिंग, Patriarchy सोसाइटी को साइलेंटली हमारी सोसाइटी में जो है वो टीच किया जाता है। साइलेंट टीचिंग Patriarchy is, यहाँ पे ना ये लाइन आप चेंज कर लेना, फर्स्ट लाइन में थोड़ा सा एरर है। साइलेंट टीचिंग इज, followed in society. Typing error जो है वो आ गया है यहाँ पे, तो ये लाइन आप चेंज कर लेना। Silent teaching is followed in our society. कैसे फॉलो की जाती है? फैमिलीज में men are giving superior roles, children are taught about the position of males and females, father is discriminating males and females child. पहले हम इस चीज़ पे काफ़ी ज़्यादा बात करके आए हैं कि जो Patriarchy सोसाइटी है उसके बारे में कैसे पढ़ाया जाता है। फैमिली में मेल्स फीमेल्स के बीच में डिस्क्रिमिनेशन हो रही है, ये चीज़ बच्चे देख रहे हैं। फिर मदर फादर लड़का लड़की में भेदभाव कर रहे हैं, तो ये बातें उनके माइंड में जो है वो कहीं ना कहीं घर कर जाती हैं और वो आगे जाके इसी चीज़ को जो है वो फॉलो करते हैं। यहाँ पे हमारे सारे पॉइंट्स हमने कंप्लीट कर दिए Patriarchy सोसाइटी के nature को। अब एंड में कंक्लूजन ज़रूर लिखेंगे जिसमें हम अपने क्वेश्चन को सम अप कर रहे हैं कि Patriarchy सोसाइटी में कुछ प्रिविलेजेस, प्रिविलेजेस मतलब बेनिफिट्स दिए जाते हैं मेन एंड वुमेन को, मतलब बेनिफिट दिए जाते हैं मेन को और वुमेन को उन सारे बेनिफिट से डिवॉइड किया जाता है। डिवॉइड का मतलब होता है वंचित रखा जाता है, उनको नहीं दिए जाते। किसी भी काम को करने के लिए वुमेन को मेन की परमिशन जो है वो लेनी पड़ती है। अगर मेल्स उनको परमिशन देंगे तो वो काम कर सकती हैं, अगर उनको परमिशन नहीं मिलेगी तो वो काम ये वाला नहीं करेंगी। हाँ, अगर हम कहें कि इस सोसाइटी में वुमेन कहेगी मैंने जॉब करने जाना है, वो चीज़ तो बिल्कुल भी प्रमोट नहीं की जाएगी। तो इस तरीके के बेनिफिट जो हैं वो वुमेन को नहीं दिए जाएंगे। ठीक है जी, यहाँ पे हमने सारा क्वेश्चन जो है वो कवर कर दिया। I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। आने वाले दिनों में I will try कि जितना कंटेंट अभी चैनल पे अपलोड नहीं हुआ है मैं जल्दी से जल्दी सारा कंटेंट आपको अपलोड कर दूं ताकि आप इजीली अपने एग्जाम्स को दे सको। Thank you everyone for supporting us and इसी तरीके से सपोर्ट करते रहिए। ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब करिए, share this video more and more with your friends. Thank you very much.